So hey everyone this side Rohit Rathore and you are watching apni kaksha for commerce. तो फाइनली यार कल आप लोगों की term 1 की business studies के exam है। तो फाइनली लास्ट मोमेंट टिप्स क्या होने वाली है, हमें कौन से ऐसे स्टेप्स फॉलो करनी चाहिए जिससे हम 40 आउट ऑफ 40 है या फिर हमारे मैक्सिमम हम मार्क्स स्कोर कर पाए हमारे business studies में। सो, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है अपनी एग्जाम्स के पहले और एग्जाम हॉल में, ताकि आप अच्छा स्कोर कर पाओ अपने business studies में। सो, सबसे पहली बात, आपके यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है, तो कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। अगर आपके पास इनफ टाइम है तो आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। उसमें कुछ ना कुछ जो आपको बेस्ट पॉसिबल आंसर लग रहा है उसे टिक करके आना है, कोई भी आंसर छोड़ के नहीं आना, आना है आप लोगों को। पॉइंट नंबर 2, अगर कोई भी आंसर आपने गलत टिक कर दिया है या गलत ओ एम आर सीट में डाल दिया है तो आप उसे कट करके दूसरा सही वाला जो आपको लग रहा है कि ये वाला आंसर सही है उसे सर्कल ब्लैक डार्क सर्कल कर दे और साइड में जो स्पेस दिया है उसमें उसे ही लिखें। सो पॉइंट नंबर 2, अगर आप किसी आंसर को लेकर श्योर नहीं है फिर भी आपने उसे टिक कर दिया है तो जो ब्लैंक है उसमें आप मार्क ना करें आंसर, क्योंकि हो सकता है बाद में आपको कहीं से पता चल जाए या आप हिंट कर जाओ उस चीज को कि हाँ इसका आंसर ये हो। तो जिस आंसर को लेकर आप श्योर नहीं है उसके ब्लैंक को आप खाली रहने दें, आप उसको बाद में फिल करें। Point number 3, time management. आपको टाइम मैनेज करके चलना है। Business studies में आपको कोई भी ऐसे क्वेश्चंस पे ज्यादा टाइम नहीं देना है जो आपको नहीं आ रहा हो, या फिर आप उसे छोड़ सकते हैं। जो भी आपको नहीं आ रहा हो आपको उसमें ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। नहीं आ रहा है तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करिए, जो आ रहे हैं उन्हें पहले आप आंसर करिए। उसके बाद अगर आप टाइम बचता है तो जो आपको नहीं आ रहे तो उन पर आप टाइम दीजिए। अगर आप एक जो आंसर नहीं आ रहा है आपको उस पर टाइम वेस्ट करेंगे तो आपका प्रोबेबली बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पेपर छूट जाएगा, क्योंकि आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपको अच्छा स्कोर करना है अपने business studies में तो टाइम मैनेजमेंट का खास ख्याल रखना होगा आप लोगों को। Point number 4, quick revision series पक्का देख लेना, बहुत काम आने वाली है आप लोगों के लिए। ऊपर आई बटन पे लिंक आ रही होगी या फिर playlist में जाके सारे पांचों चैप्टर्स की क्विक रिवीजन सीरीज देख लेना। ज्यादा से ज्यादा आपको डेढ़ दो घंटा देने होंगे, पर सारी चीजें एक बार और रिवाइज हो जाएगी आप लोगों को। क्विक रिवीजन सीरीज काफी हद तक हेल्प कर सकती है आप लोगों को। बच्चों को काफी अच्छा रिस्पॉन्स है जो मैंने क्विक रिवीजन सीरीज डाल रखी है अपने चैनल पर। पॉइंट नंबर 4, असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चंस में अगर आप अटक रहे हैं तो उसमें काफी टाइम ऐसी सिचुएशन दी जाती है जिसमें आप खुद को रखकर देखते हैं, अगर तो 90% चांस है आपको आ जाएगा। अगर आप कहीं अटक रहे हैं इन असर्शन बेस्ड क्वेश्चंस में तो उस सिचुएशन में खुद को प्लेस करके देखिए, आप अपने बिजनेस माइंडसेट से देखिए अगर मैं उस सिचुएशन में होता तो मैं कौन से स्टेप्स लेता या फिर क्या चीजें एनालाइज करता, तो उस टाइप से आप उसका आंसर निकाल सकते हैं। तो असर्शन बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जो आपको नहीं बन रहे हैं उनके लिए बेस्ट तरीका होगा एक, जिससे आप उन क्वेश्चंस को बेस्ट पॉसिबल वे में कर पाओगे। और काफी हद तक ये क्वेश्चन सही होते हैं अगर इस, इस ट्रिक को आप यूज करते हैं। जब आपको क्वेश्चन पेपर रीड करने का टाइम दिया जाएगा तो तब आपको एनालाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस पहले करने हैं, कौन से क्वेश्चंस बाद में करने हैं, कौन से क्वेश्चंस आपको नहीं आते। तो जो भी क्वेश्चंस आपको आते हैं क्वेश्चंस को लेकर आप 100% श्योर हैं, उन्हें ही पहले अटेम्प्ट करें। फिर जो बाद में आप जिनके बारे में श्योर नहीं है उन्हें फिर अटेम्प्ट करें, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। तो आपको ये चार इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है, एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूँ। आपको टाइम मैनेज करके चलना है, आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, चाहे आपको आता हो या ना आता हो। जो क्वेश्चन नहीं आता है उसके ब्लैंक्स को खाली रहने दे, वो लास्ट में भरे, क्योंकि आप बाद में उसे हिंट कर सकते हैं या फिर आपको कहीं से पता चल सकता है, ये चीज़ें अक्सर होती हैं। फोर्थ, अगर असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चंस में आप कहीं अटक रहे हैं तो खुद को उस सिचुएशन में प्लेस करके देखें, शायद वो आपको बन जाए। 90% चांस होते हैं आपको वो क्वेश्चन बन जाए। और एक bonus tips, quick revision series देखना मत भूलना, क्योंकि आपको सारे चैप्टर्स का एक क्विक रिवीजन हो जाएगा, आपको एक बार और चीजें रिवाइज करने में बहुत जल्दी हेल्प होगी। And all the best for your business studies exam, give your best, love you all, bye.